Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. मैं राहुल गौतम, आपका Accountancy एजुकेटर। आज आप लोगों के लेके आया हूं एक स्पेशल क्वेश्चन। क्यों इस, इसको स्पेशल बोल रहा हूं मैं? क्योंकि यहां पे क्या हो रहा है, इन बिटवीन फोरफीचर हो रहा है शेयर्स का, फिर उनको रीइश्यू भी कर दिया जा रहा है इन बिटवीन, उसके बाद उन पे भी कॉल को रिसीव किया जा रहा है। तो आइए देखते हैं इस हम क्वेश्चन को जरा ध्यान से। चलिए, तो क्वेश्चन है X limited invited applications for issuing 50,000 equity shares, right. कितने शेयर्स के लिए इन्होंने एप्लीकेशन इनवाइट किया है? 50,000 इक्विटी शेयर्स के लिए अप्लाई, मतलब इन्होंने एप्लीकेशन इनवाइट किया है। और 10 रुपए का एक शेयर है, कोई भी प्रीमियम इस क्वेश्चन में नहीं है। The amount was payable as follows: on application 2 per shares, on allotment 2 per share, allotment application 2, first call 3। तो सेकंड एंड फाइनल कॉल कितने का बन जाएगा? 2 प्लस 2 4 प्लस 3 7, तो 3 रुपीज का बन जाएगा second and final call, right. Applications for 70,000 shares were received. Over subscription का केस बनता है, 50 इनवाइट किया, 70 के लिए आ गया, राइट। चलो, applications for 10,000 shares were rejected and the application money was refunded. तो 10,000 को हमने सॉरी बोल दिया, लेटर ऑफ रिग्रेट शेयर कर दिया कि भैया हम आपको अलॉट नहीं कर सकते, राइट, रिजेक्ट कर दिया। फिर उनका एप्लीकेशन मनी जो भी आया हुआ उसको वापस करना रहेगा, राइट। चलो, फिर shares were allotted to the remaining applicants on pro rata basis and excess application money received with the application was transferred towards sums due on allotment and calls if any. तो बोला जो भी excess application money that has to be adjusted against allotment, उसके बाद भी बच जाए तो आप फर्स्ट कॉल पे एडजस्ट कर लेना, ठीक। अगर नहीं भी लिखा होता तो अलॉटमेंट तक तो हम उसको एडजस्ट करते ही करते हैं, हिडन ट्रांजैक्शन होता है, राइट। चलो, if any, Gopal who applied for 600 shares, अच्छा गोपाल भाई ने 600 शेयर्स के लिए अप्लाई किया था, right, paid his entire share money along with the application. Okay, इन्होंने जितने शेयर्स के लिए एप्लीकेशन किया था उसका पूरा पैसा एप्लीकेशन के साथ ही दे दिया, लेकिन अप्लाइड 600 है तो अलॉटेड कितना होगा? देखो इजी है, अलॉटेड कितना होगा? देखो जैसे कि 60,000 यहाँ पे अप्लाइड है, क्योंकि 10,000 तो हमने क्या कर दिया, रिजेक्ट कर दिया, और अलॉटेड कितना है 50,000। तो वैसे ही यदि यहाँ पे 600 अप्लाइड है तो 500 अलॉटेड हो जाएगा, ठीक। आप ऐसे भी निकाल सकते हैं और चाहिए तो हम फॉर्मूले का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, राइट। तो इसमें हमें बात ध्यान क्या रखनी है कि सर जो एक्सेस, इनसे पूरा पैसा एक साथ लेना है हमें, 600 शेयर्स पे हमें पूरा पैसा एक साथ लेना है, लेकिन 500 के लिए इस्तेमाल होना है, उसके एक्सेस में जो भी बचेगा उसको हम वापस कर देंगे, राइट। चलो ये बात हमें ध्यान रखना है गोपाल के केस में, राइट। चलो, Ghosh who had applied for 6000 shares, अब गोपाल ने 6000 शेयर्स के लिए अप्लाई किया, अगेन अलॉटेड कितना हो जाएगा 5000, क्यों रेशो क्या बना 6:5 बना, तो 6000 अगर अप्लाइड है तो 5000 क्या हो जाएगा, अलॉटेड हो जाएगा घोष का, right.
Ghosh failed to pay the allotment money, Ghosh साहब अलॉटमेंट मनी पे नहीं कर पाए, and his shares were immediately forfeited, तुरंत के तुरंत इन शेयर्स को फॉरफिट कर दिया। These forfeited shares were reissued to Sultan for rupees 20,000, Sultan को 20,000 में रीइश्यू कर दिए और 4 रुपए क्या रखा गया, पेड अप रखा गया, मतलब कि बाकी अभी हमने कॉल्ड अप नहीं किया 20,000 में। तो कोई डिस्काउंट बनता है क्या? कोई भी डिस्काउंट नहीं बनेगा। क्यों? 20,000 को अगर आप डिवाइड करोगे 4 से तो 5,000 शेयर्स आ गए, राइट, ठीक है। तो हमने 4 रुपए ही पेड अप किया है, ना तो कोई एसपीआर है ना कोई डिस्काउंट है at the time of reissue, right. चलो फिर क्या लिखा हुआ है, अब देखो सबसे पहले हमने कॉल अलॉटमेंट किया, अलॉटमेंट का पैसा मंगाया, अलॉटमेंट का पैसा आने के बाद नहीं आया, फॉरफिट किया, फॉरफिट के बाद इमीडिएटली रीइश्यू कर दिया और 4 रुपए ही पेड अप रखा गया। जो पुरानी वैल्यू पेड अप थी वही नई वैल्यू हमने पेड अप में रखी गई। अब जब फर्स्ट कॉल और सेकंड कॉल ड्यू करेंगे तो इन शेयर्स पे भी हमें ड्यू करना है, ये एक एडिशनल एडजस्टमेंट है। यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है कि भैया पेड अप कर दिया, फिर first call money and the second and final call money was called up and duly received. तो सारे शेयर्स पे करेंगे हम, जो हमने फॉरफिट करके रीइश्यू कर दिए उन पे भी अब कॉल करके उन पे ही पैसा हम रिसीव करने वाले हैं, राइट। चलो, pass necessary general entries for the above transaction in the books of X limited, open calls in advance account and calls in arrear account wherever necessary. Calls in advance and calls in arrear account open करके क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमसे बोला जा रहा है। जनरल एंट्री पास करनी है तो हमें क्या चाहिए भैया, जनरल एंट्री का format in the books of X limited, और जनरल एंट्री का फॉर्मेट बना लेंगे हम। ये बन जाता है मेरा जनरल एंट्री का फॉर्मेट, जो होता है date, particulars, ledger folio, debit amount and credit amount के साथ होता है, right. Date, particulars, ledger folio, debit amount and credit amount, right. चलो तो अब जनरल फोलियो में, जनरल में हम बनाएंगे, डेट कॉलम होता है फर्स्ट कॉलम हमारा, डेट, डेट के बाद होता है पर्टिकुलर्स एंड इधर होता है ledger folio that is L F, debit amount and credit amount. और ऊपर क्या लिखेंगे, general entries in the books of, general entries in the books of, in the books of X limited. पहली एंट्री क्या होगी, एप्लीकेशन रिसीव करने की एंट्री होने वाली है। एप्लीकेशन रिसीव की एंट्री क्या होती है sir, bank account debit, bank account debit to share application, right. Amount कितना जाएगा सर, अब देखो अमाउंट यहां पे इंपॉर्टेंट चीज है, टू शेयर एप्लीकेशन अकाउंट, बात समझना, 70,000 एप्लीकेशंस आए हैं, into two rupees plus जो गोपाल भाई थे हमारे यहाँ पे, गोपाल भाई ने क्या किया था, Gopal who applied for 600 shares paid the entire share money with application, application के साथ ही शेयर मनी दे दिया। तो 600 इंटू 8, क्या फिर से बोल रहा हूं, 600 इंटू 8 किसको दे दिया, एप्लीकेशन के साथ दे दिया। तो 600 इंटू 8 और कर लीजिए, क्या हो जाएगा ये 600 इंटू 8, ये गोपाल भाई ने दे दिया, right. To share application account, to calls in advance. आप चाहिए तो यहीं पे कॉल्स इन एडवांस बना लो, आई सजेस्ट यू कि यहां पे हम उसको नेक्स्ट एंट्री में कॉल्स इन एडवांस बनाए से अच्छा कि यहीं पे कॉल्स इन एडवांस बना लीजिए, या छोड़ दीजिए कॉल्स इन एडवांस हम नेक्स्ट एंट्री बना लेंगे, जितना इस्तेमाल होगा उसके बाद हम अलॉटमेंट के बाद कॉल्स इन एडवांस बना लेंगे। अभी पूरा पैसा शेयर एप्लीकेशन में हम उसको एडजस्ट कर देते हैं, राइट। तो कितने रुपए आ गए, 70 इंटू टू वन लाख फोर्टी थाउजेंड और 600 इंटू एट, 600 इंटू एट फोर थाउजेंड एट हंड्रेड, तो one lakh forty eight thousand eight hundred, one lakh forty eight thousand eight hundred bank में रिसीव हो जाएगा आपको, किसके नाम पे, शेयर एप्लीकेशन के नाम पे। नरेशन क्या लिख देंगे, share application received, share application received, ये हमारा नरेशन बनके तैयार हो जाता है। One forty eight eight hundred, eight into six is four thousand eight hundred, right. चलो अब जरा करते हैं हम क्या, अलॉटमेंट। अलॉटमेंट पे बहुत ध्यान से एंट्री करना पड़ेगा। चलो अलॉटमेंट की एंट्री क्या बनेगी, share application account debit, share application account debit, right, to bank. Sir सबसे पहले बैंक क्यों कर रहे हो, जिन लोगों को हमने शेयर्स अलॉट नहीं किए उनको वापस कर देना चाहिए। 10,000 को हमने मना कर दिया था कि हम आपको कुछ भी अलॉटमेंट नहीं कर सकते। To share capital, sir share capital में कितना जाएगा, फेस वैल्यू, जिनको हमने क्या किया है, अलॉटमेंट किया है, टू शेयर कैपिटल अकाउंट। कितने रुपए, कितने शेयर्स को अलॉट किया सर आपने, 50,000 शेयर्स को अलॉट किया है और मल्टीप्लाई कर लेंगे 2 से, तो दो एंट्री तो इजी हो गई मेरी। फिर क्या आएगा, to calls in advance, to calls in advance, balance figure बन जाएगा। आप चाहिए तो वर्किंग नोट भी बना दूंगा आपको, to calls in advance account. देखो शेयर एप्लीकेशन में कितना जाने वाला है, one lakh forty eight thousand eight hundred, right. अब बैंक अकाउंट में सर 10,000 इंटू टू ये तो जाएगा, प्लस क्योंकि जो गोपाल भाई हैं, ध्यान समझो बात को, जो गोपाल भाई हैं उन्होंने 600 शेयर पे पूरा पैसा दिया है, 600 शेयर्स पे पूरा पैसा दिया है, लेकिन उनको अलॉटमेंट कितने का है सर? 500 शेयर्स का है। तो 100 शेयर्स उनके एक्स्ट्रा हुए ना, 100 शेयर अगर उनके एक्स्ट्रा हुए तो क्या 100 शेयर्स पे 10 रुपए उनका पैसा वापस होना चाहिए? बिल्कुल होना चाहिए सर। तो गोपाल भाई का भी क्या हो जाएगा? रिफंड हो जाएगा। कितने से सर? 100 शेयर्स एक्स्ट्रा है, मल्टीप्लाई कर लो 10, 2 एप्लीकेशन और 8 हो गया बाकी कॉल्स के, तो 10 रुपए उन्होंने यहां भी एक्स्ट्रा पे किया था, तो ये वापस हो जाना चाहिए। बिल्कुल सर, कितना वापस हो जाना चाहिए? 21,000 if I am correct. Yes sir, 21,000 refund कर दो और इधर वन लाख, वन लाख का आपका कर दो शेयर कैपिटल में हमने डाल दिया। ठीक बात है जी। एक वर्किंग नोट जरूर मैं आपको बना देता हूं सो that की कैलकुलेशन हमारा क्लियर हो जाएगा। पहले हम कर लेते हैं गोपाल का, पहला वर्किंग नोट बना लीजिए, working note number 1, Gopal refund, calculation of Gopal's refund and calls in advance, दोनों एक साथ कर देते हैं, and calls in advance, right. एक कैलकुलेशन ये कर लेते हैं। तो गोपाल को सबसे पहले निकाल दो number of shares allotted, number of shares allotted to Gopal. कैसे निकालेंगे सर? बहुत इजी है। Total share allotted, total share allotted और इसको डिवाइड कर दीजिए total share applied, total share applied multiply करेंगे number of shares applied, number of shares applied, right. अब जरा कैलकुलेशन कर लेते हैं। टोटल शेयर्स अलॉटेड कितने हैं? 50,000 शेयर्स अलॉट हुए टोटल, आउट ऑफ 60,000 मल्टीप्लाई कितने किए थे उन्होंने? 600। तो फर्स्ट जीरो से जीरो कैंसिल कर दीजिए, 1 2 1 2 ये जीरो भी कैंसिल हो गया, 6 से 6 कैंसिल हो गया और मेरे पास आ गया total shares allotted to Gopal is 500। Gopal भाई ने क्या किया था? पूरा पैसा एप्लीकेशन के साथ दे दिया। तो गोपाल भाई ने कितने रुपए दिए थे सर? 600 into 10, total amount paid by Gopal, total amount paid by Gopal, total amount paid by Gopal 600 into 10 that is 6000। Amount required less कर दीजिए, less amount required For Gopal's call, for Gopal, for Gopal's share. कितना पैसा चाहिए भैया गोपाल के शेयर के लिए हमें? 500 इंटू 10 चाहिए, टोटल 5000, बचा हुआ 1000 क्या हो जाएगा? ये हो गया गोपाल भाई का रिफंड, राइट, ये हो गया गोपाल का रिफंड। अब गोपाल का कॉल्स इन एडवांस कितना रुपए बनने वाला है सर? गोपाल का कॉल्स इन एडवांस बन जाएगा, कितने शेयर्स पे बनाना है कॉल्स इन एडवांस? 500 शेयर्स पे, और एक शेयर पे 6 रुपए आफ्टर अलॉटमेंट, 2 रुपए अलॉटमेंट में चला जाएगा, या 8 रुपए बना लीजिए, तो कितना रुपए हो जाएगा? 4000 बन जाएगा गोपाल का calls in advance at the time of adjustment entry, right. ये कैलकुलेशंस हो गए रिलेटेड टू गोपाल, राइट। अब अलॉटमेंट में बाकी कैलकुलेशन कॉल्स इन एडवांस कितना बन रहा है अलॉटमेंट का, वो भी सर सीधा सीधा निकल जाएगा। अब गोपाल्स के शेयर्स को आप अलग कर दीजिए, गोपाल्स के जो शेयर्स हैं उनको हम बिल्कुल अलग कर देंगे, बचा हुआ पैसा कहाँ जाएगा? कॉल्स एडवांस जाएगा, या बैलेंस फिगर भी डालोगे तो भी आपका सीधा सीधा अमाउंट आ जाएगा। जैसे कि ये गोपाल कैलकुलेशन हो गया 1000, 2000 उनका था, रिफंड था 20,000 किसका, जिनको हमने शेयर्स अलॉट नहीं किए थे, बचा हुआ फिगर क्या हो जाएगा आपका कॉल्स इन एडवांस। आ जाइए, तो कॉल्स इन एडवांस में एडजस्ट कर देता हूं यहाँ पे, कितने का कॉल्स इन एडवांस हो जाएगा कर लीजिए, 1 गया 21 गया, तो अब ये बचेगा आपके पास 1 लाख चला गया, 48 में से 20 चला गया तो बचा 28, 27,800, 27,800 हो गया आपका क्या कॉल्स इन एडवांस, 27,800 हो गया आपका कॉल्स इन एडवांस। नरेशन लिख दीजिए, shares allotted, shares allotted, excess money refunded और एडजस्टेड, एक्सेस मनी रिफंडेड और एडजस्टेड, जैसा जरूरत पड़ा हमने इस्तेमाल कर लिया एक्सेस एप्लीकेशन मनी का। अब क्या करेंगे, अब सर फर्स्ट कॉल को ड्यू कर, सॉरी अलॉटमेंट को ड्यू करेंगे। तो अलॉटमेंट ड्यू की एंट्री तो आसान है, क्या है sir entry, share allotment account debit, share allotment account debit, कितने से सर, 50,000 शेयर्स हैं और 2 रुपए हम मांगेंगे एक शेयर पे, right, to share capital account, to share capital account. Narration लिखेंगे हम, allotment money due, नरेशन लिखेंगे अलॉटमेंट मनी ड्यू, और अलॉटमेंट पे दो ही रुपए मांगा था ना, मैं गलत तो नहीं कर दिया? नहीं सर, अलॉटमेंट पे हमने दो रुपए ही मांगा था, तो कितना बन जाएगा वन लाख, और इधर भी वन लाख कंप्लीट हो जाता है। एक मिनट जरा कुछ कैलकुलेशन लग रहा है, कैलकुलेशन चेक करो। Seventy into two one forty six four, अच्छा वन फोर्टी एट नहीं, one forty four eight hundred. Here we will make a correction, it is going to be how much? It is going to be 144, right? 148 नहीं 144, हम we will do it as a 144,800, and accordingly there will be a correction here also, and one more correction will also be here. Let's only just हमें क्या करना है यहाँ पे 148 की जगह 144, it is just a calculation error, right? चलिए तो यहाँ भी 144 कर दूंगा मैं यहाँ पे, राइट, क्योंकि 140 plus 4800 is 144,800, right? बाकी कैलकुलेशन ऑल क्लियर, राइट? चलिए तो ये मैंने यहाँ पे करेक्शन करने के लिए पुराने फिगर्स को यहाँ से हमने हटा देते हैं और करेक्शन कर दिए जाएंगे, राइट। चलिए क्लियर बात है जी। चलो तो क्या लिखना है मुझे वहाँ पे सर, आपको लिखना है यहाँ पे लिख दीजिए one forty four eight hundred, one forty four eight hundred, one forty four eight hundred हम वहाँ पे लिख देंगे, राइट। अब यहाँ पे कितना हो जाएगा, twenty seven three four minus करेंगे twenty three eight hundred, twenty three eight hundred, right. Now it is done, right. चलिए अब बढ़ेंगे हम नेक्स्ट स्लाइड पे, कंप्लीट हो जाता है। अब मुझे चाहिए एडिशनल फॉर्मेट्स, ये रहा एडिशनल फॉर्मेट, ठीक। ये क्या रहा मेरे लिए additional format, date particular ledger folio, debit amount और क्रेडिट अमाउंट के साथ मेरा फॉर्मेट कंप्लीट होता है। अब मैं यहां पे क्या करने वाला हूं, amount received on allotment, amount received on allotment. तो एंट्री क्या बनेगी, बैंक अकाउंट डेबिट, ये कैलकुलेशन करना पड़ेगा मुझे। कॉल्स इन एरियर हुआ है यहां पे, यस सर, तो calls in arrear account debit again working note बनेगा। कॉल्स इन एडवांस, ये तो मुझे मालूम है किसका कॉल्स इन एडवांस है सर, ये ये गोपाल भाई का कॉल्स इन एडवांस है, Calls in advance account debit. Sir क्यों कर रहे हो? क्योंकि गोपाल का हमने क्रेडिट किया था ना कॉल्स इन एडवांस 500 शेयर्स पे, तो 500 शेयर्स पे गोपाल का ऑलरेडी आ चुका है मल्टीप्लाई 2, तो कॉल्स इन एडवांस 1000 से हम इसको क्या कर लेंगे, डेबिट कर लेंगे। यहां तो कोई कैलकुलेशन में एम्बिग्यूटी नहीं है, ठीक। कॉल्स इन एरियर और बैंक अकाउंट मुझे कैलकुलेट करना पड़ेगा। 2 क्या लिखेंगे यहां पे हम, 2 लिखेंगे share allotment account, to share allotment account. कितने से लिखेंगे सर शेयर अलॉटमेंट अकाउंट? ये तो सर मुझे 1 लाख रुपए से ही चाहिए, ठीक। तो पहले क्या निकाल दें यहां पे, कॉल्स इन एरियर निकाल दें हम घोष का। घोष ने कितने शेयर्स के लिए अप्लाई किया था, 6000 शेयर्स के लिए अप्लाई किया था और अलॉटमेंट का पैसा इन्होंने नहीं दिया। तो पहले कैलकुलेशन करते हैं हम, पहले एक कैलकुलेशन करते हैं हम। वर्किंग नोट नंबर टू बना, टू बना लीजिए यहाँ पे। Working note number 2, calculation of calls in arrear, calculation of calls in arrear, calls in arrear का कैलकुलेशन कर रहे हैं on Ghosh share, on Ghosh share, right. चलो तो पहले घोल का निक-, घोष का निकाल लीजिए शेयर अलॉटेड। तो number of shares allotted is equals to number of shares allotted is equals to total share allotted, total shares allotted divided by total applied, divided by total applied, और मल्टीप्लाई करते हैं हम number of share applied, number of shares applied by Ghosh, number of shares applied by Ghosh. तो total shares allotted was 50,000, total shares was applied 60,000 and 6,000 were applied by Mister Ghosh. 0 से 0 कैंसिल एंड 6 से ये भी 6 कैंसिल हो गया, तो बचा कितना, 5,000 shares were allotted to Ghosh, right. चलो amount due on allotment, amount due on allotment कितने रुपए का अलॉटमेंट पे अमाउंट ड्यू हुआ घोष के लिए सर, ये हो गया 5,000 into 2, that is 10,000। Excess application money less कर दीजिए, क्या लेस करना है सर आपको, Excess application money less कर दीजिए, excess application money, excess application money कितने रुपए का सर एक्सेस एप्लीकेशन मनी था? 6000 के लिए अप्लाई किया था, 5000 अलॉट हुआ, तो total number of shares excess is 1000, और एक शेयर पे कितना था? टू था-, टू रुपीज, तो 2000, तो 8000 क्या हो गया? कॉल्स इन एरियर। 8000 क्या हो गया? Calls in arrear account. Calls in arrear कितना हो गया? 8000, राइट। तो 8000 तो लिख दूं मैं कॉल्स इन एरियर में। हाँ जी सर, कॉल्स इन एरियर में लिख दीजिए 8000, और यहां पे लिख दीजिए वर्किंग नोट नंबर 2, रेफर कर लेंगे। अब ये आपको देखो कॉल्स इन एडवांस एक तो मिल गया, एक और कॉल्स इन एडवांस है यहां पे। वो कौन सा कॉल्स इन एडवांस है सर? जो एक्सेस एप्लीकेशन मनी आया था ना, उसको भी तो एडजस्ट करना है रिमेनिंग शेयर्स पे। रिमेनिंग शेयर्स पे जो कॉल्स इन एडवांस आया था उसको भी तो एडजस्ट करना है, तो उसको भी एक हम वर्किंग नोट के माध्यम से जानेंगे। That is working note number 3। Working note number 3, calculation of calls in advance to be adjusted, calls in advance to be adjusted on allotment, to be adjusted on allotment, right? कितने रुपए से सर? देखो सबसे पहले बात समझना, टोटल एक्सेस एप्लीकेशन मनी कितना था? Total excess application, excess application कितने थे? 10,000 सर, राइट, 10,000 थे। उसमें से 100 माइनस कर दीजिए, less Gopal's excess, less Gopal's excess, क्योंकि गोपाल का एक्सेस हमने रिफंड करके एडजस्ट कर लिया, उसको माइनस कर दीजिए। दैट इज 100 शेयर्स थे गोपाल के एक्स्ट्रा, तो अभी कितना बचा? 9,900 इंटू 2 कितना हो जाएगा? 9,900 इंटू 2, तो 10 इंटू 2 इज 20 होता है, उसमें से 100 इंटू 2 माइनस कर दीजिए, दैट इज 19,800, 19,800 प्लस कर दीजिए Gopal's, Gopal's calls in advance, Gopal's calls in advance 1000, तो total applic calls in advance to be adjusted on allotment is 20,800. Total calls in advance to be adjusted on calls in advance is 20,800.
20,800। अब देखो एक बात समझना ध्यान से, क्या कि सर यदि हम बैंक अकाउंट का वर्किंग नोट बनाएं, क्या आपकी इच्छा, आप चाहिए तो यहीं प्लस माइनस करके बना सकते हैं और नहीं तो आप वर्किंग नोट बना लीजिए। ये तो आ गया 20,800 और इसमें लिख दीजिए आप working note number 3, working note number 3 से आया। अब रिमेनिंग जो डिफरेंस आ रहा है वो बैंक में आ जाए, कितना 28,800 माइनस कर देंगे हम तो कितना बचेगा, 28 अगर 800 माइनस कर देंगे तो 71,200 if I am correct, अगर मेरा कैलकुलेशन सही है तो 21,200 मुझे बैंक में रिसीव हो जाना चाहिए। और एंट्री क्लोज करेंगे, allotment money received, allotment money received except on 5000 shares, except on 5000 shares। अब क्या करोगे, अब जो हमारे भाई साहब थे घोष, घोष ने नहीं दिया हमें अलॉटमेंट का पैसा, तो हमने घोष साहब के शेयर्स को इमीडिएटली फोरफिट कर लिया। तो फोरफीचर की एंट्री क्या होगी, 5000 शेयर्स को फोरफिट किया है तो आ जाओ बना लेते हैं फोरफीचर की एंट्री। फोरफीचर की एंट्री क्या होगी, फोरफीचर की एंट्री होती है sir share capital account debit. क्यों करते हो ऐसा, क्योंकि सर शेयर्स को कैंसिल करना पड़ता है, शेयर्स को कैंसिल करते हैं तो जितना भी कॉल्ड अप वैल्यू होता है उस वैल्यू को हम क्या कर देते हैं, रिवर्स कर देते हैं। तो 5000 शेयर्स फोरफिट हो रहे हैं और 4 रुपए कॉल्ड अप वैल्यू था, 2 रुपए एप्लीकेशन का, 2 रुपए अलॉटमेंट का, 4 रुपए मैंने यहाँ पे लिख दिया, डेबिट करूंगा। कॉल्स इन कॉल्स इन एरियर जो क्रेडिट पड़ा था, सॉरी डेबिट पड़ा था, कॉल्स इन एरियर, इसी के कारण तो फोरफीचर हो रहा है, उसको हम क्या करते हैं, क्रेडिट कर देते हैं। और जो भी फायदा अगर होता है तो उसको कहां ट्रांसफर कर देते हैं, शेयर फोरफीचर अकाउंट में, शेयर फोरफीचर अकाउंट में हम उसको कर देते हैं। यहां लिख देंगे shares forfeited, shares forfeited for non payment of, for non payment of allotment money, non payment of allotment money, right. आ जाओ कैलकुलेशन कर लें, तो यहां तो 20,000 आएगा सर, क्लियर बात है जी। कॉल्स इन एरियर में कितना डालोगे, अभी देखो यहां निकाला था 8,000, तो कॉल्स इन एरियर 8,000, बचा हुआ क्या हो गया फायदा ट्वेल्व थाउजेंड। सर इसको जरा चेक कराओ, चेक कर लो। गो-, घोष ने आपको कितने रुपए दिए थे सर? सिक्स थाउजेंड शेयर्स पे दो रुपए दिया था ऑन एप्लीकेशन। हाँ जी, तो six thousand into two is twelve thousand. देखो फायदा हो गया, जो पैसा रिसीव हो चुका है वो हमारा क्या हो जाता है, फायदा हो जाता है, राइट। अब स्पेस नहीं है तो मैं अलग से एडिशनल सीट लेता हूं, जहां से मुझे क्या करना है, री इशू के एंट्री से स्टार्ट करना है, राइट। तो बना लेते हैं भैया एक फिर से फॉर्मेट, और इस फॉर्मेट में क्या करेंगे हम, री इशू के एंट्री पास करने वाले हैं, और री इशू के बाद फिर नॉर्मल कॉल्स को ड्यू करके रिसीव करते जाएंगे। आ जाओ, तो री इशू की एंट्री क्या होती है देख लेते हैं पहले क्या लिखा है, कितने के लिए री इशू किया है, ट्वेंटी थाउजेंड के लिए री इशू किया है, और फोर पर शेयर पेड अप बनाया है। तो ट्वेंटी थाउजेंड डिवाइडेड बाय फाइव करोगे, ट्वेंटी थाउजेंड डिवाइडेड बाय फाइव करोगे तो आएगा चार रुपए। तो चार रुपए की पेड अप वैल्यू के लिए चार रुपए ही लिया मैंने, तो there is no discount, no SPR, right. तो सीधा एंट्री बनेगा। क्या एंट्री बनेगा sir? Bank account debit, entry number कितना है, सिक्स, एंट्री नंबर सिक्स हो जाएगा। एंट्री बनेगा बैंक अकाउंट डेबिट कितने से सर? अब वैसे तो अमाउंट डायरेक्टली दिया है, लेकिन फाइव थाउजेंड टू फोर करोगे तो भी ट्वेंटी थाउजेंड रहेगा। To share capital, no discount, no SPR at the time of reissue of shares. तो सीधा एंट्री बन गया शेयर कैपिटल अकाउंट। नरेशन क्या बन जाएगा? Shares reissued, shares reissued, right. ये बन गया मेरा नरेशन। चलिए ट्वेंटी थाउजेंड और इधर भी लिख दीजिए आप बीस हजार रुपए लिख दिए सर। चलो अब क्या करते हैं सर, जब शेयर्स को रीइश्यू किया जाता है तो उनका जो फायदा होता है that has to be transfer to capital reserve account. तो एंट्री क्या बनेगा? Share forfeiture account debit, share forfeiture account debit to capital reserve. Sir all the shares were reissued and there were no, there were no discount. तो क्या करेंगे, पूरा अमाउंट जो है वो ट्रांसफर टू सीआर हो जाएगा। कितना फायदा था फोरफीचर पे देख लीजिए, बारह हजार रुपए का फायदा था। तो टोटल बारह हजार रुपए आप कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर कर दीजिए। अब शेयर्स रीइश्यूड भी हो गए, अब क्या करना है, अब सर आपको फर्स्ट कॉल ड्यू करना है। तो आ जाइए फर्स्ट कॉल ड्यू कर लेते हैं हम। फर्स्ट कॉल ड्यू करने की एंट्री क्या बनेगी, share first call account debit, share first call account debit कितने से सर? सर फिफ्टी थाउजेंड माइनस कर दीजिए 50,000 माइनस कर दीजिए, क्या सर जो फोरफिट किए थे? अरे भाई फोरफिट किए थे ना 5,000, रीइश्यू भी कर दिए तो फिर से कितने बन गए 50,000। और फर्स्ट कॉल पे कितना मांगा है? 3 रुपए। तो टोटल कितने रुपए से आपने पैसे मांग लिए? 1,50,000 से पैसे मांग लिए आपने, right. To share capital account, to share capital account, narration लिख दीजिए फर्स्ट कॉल ड्यू, और ये नरेशन भी मैंने लिख दिया, फर्स्ट कॉल ड्यू हो जाता है इस प्रकार हमारा। अब क्या करेंगे, अब हम करेंगे फर्स्ट कॉल को रिसीव। अब फर्स्ट कॉल को रिसीव करने में ना तो कोई कॉल्स इन एरियर है ना कोई कॉल्स इन एडवांस है। अरे नहीं सर, कॉल्स इन एडवांस है किसका? गोपाल भाई का 500 शेयर्स पे है ना, तो कॉल्स एडवांस को भूल मत जाना, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। चलिए तो अब हम करते हैं रिसीव। क्या रिसीव करेंगे? First call, bank account debit, और यहां पे calls in advance account debit. ये किसका कॉल्स इन एडवांस है सर? ये है हमारे गोपाल भाई का कॉल्स इन एडवांस, क्योंकि उन्होंने पैसा एक साथ दे दिया था, अभी दोबारा नहीं देने वाले। कितने शेयर्स हैं गोपाल भाई के पास? सर 500 शेयर्स हैं और 3 रुपए इनसे हम यहाँ पे फर्स्ट कॉल में ले लेंगे। To share first call account, to share first call account, narration क्या लिख देंगे? First call amount received, first call amount जो है वो रिसीव हो चुका है हमें। बैंक में जाएगा बैलेंस फिगर, क्योंकि यहां पे कॉल्स इन एडवांस था हमारे पास, और कॉल्स इन एडवांस कितना था? 500 रुपीज 1500, सॉरी ये डेबिट साइड लिखा जाएगा, कॉल्स इन एडवांस 1500। तो इधर कितना आएगा? 1,48,500 जो है वो बैंक में आ जाएगा बैलेंस फिगर। भैया फर्स्ट कॉल तक की एंट्री हो गई। अब क्या बचा है? अब बचा है सेकंड कॉल को, सेकंड एंड फाइनल कॉल को ड्यू करो और उसको रिसीव कर लीजिए। आ जाइए, तो मुझे फिर से एडिशनल स्लाइड लेना होगा जहां पे हम बनाएंगे फॉर्मेट, और ये रहा हमारा छोटा सा format, that is date, particulars, ledger folio, debit amount and credit amount के साथ फॉर्मेट कंप्लीट। एंट्री नंबर 10 होगा, राइट? हाँ जी सर, एंट्री नंबर 10 क्या है सर? एंट्री 10 नंबर की फाइनल कॉल को ड्यू करना है। एंट्री क्या बनेगी? Share second and final call account debit. कितने से सर? 50,000 शेयर्स हैं और अगेन हमने 3 रुपए मांगा। To share capital account, to share capital account, narration लिख दीजिए, second and final call due, second and final call due. कितने से ड्यू करेंगे? 1,50,000 की हमने डिमांड कर दी अपने शेयर होल्डर्स से। अब वो करेंगे सेकंड एंट्री में पे। तो पे करते टाइम क्या ध्यान रखना है कि गोपाल जो थे हमारे, उन्होंने पूरा पैसा एक साथ दे दिया, तो अभी उनका पैसा फिर से नहीं आएगा, तो बैंक अकाउंट डेबिट में जाएगा, उनका पैसा नहीं जाएगा। तो उनका पैसा कहाँ रखा हुआ है सर? उनका पैसा रखा हुआ है calls in advance account. Calls in advance account कितने से डेबिट करोगे फिर से? 500 into 3 to share second and final call account. Narration लिख दीजिए, share second and final call received, right. कितने से सर? यहां तो सर 1,50,000 होगा और इधर कॉल्स इन एडवांस में 1500 होगा, तो अगेन यहां पे हो जाएगा 148,500। इसी के साथ ये क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट होता है। लेकिन आप क्या कीजिए, पूरा स्क्रीनशॉट लीजिए शुरू से। ये देखो मैं आपके साथ शेयर करता हूं, please have a screenshot of this journal entries. Now please take this one, please have this one too, and this is the last journal entries. चार पेजेस में जर्नल एंट्रीज हो गई, आपने स्क्रीनशॉट ले लिए, राइट। अब ये हमारे वर्किंग नोट नंबर 3, ये working note number 2 and this is working note number 1। इस तरीके से हमारा ये क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट होता है। ठीक बात है जी। कोई भी अगर कंफ्यूजन है, कोई भी अगर डाउट है, तो कमेंट बॉक्स हमेशा आपके लिए तैयार है, जहां पे आप अपने डाउट्स को पूछ सकते हैं, हम उनको क्लैरिफाई करेंगे। इवन आप हमारे लाइव सेशंस को भी ज्वाइन कर सकते हो, अगर आपको कोई डाउट आता है तो लाइव सेशन में आके डाउट भी क्लियर किए जा सकते हैं। मेरे सारे रिकॉर्डेड वीडियोस का आपको प्लेलिस्ट में लिंक मिल जाएगा, सॉरी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा प्लेलिस्ट का, जाके चेक करना ना भूलें। जरा सुनिए ध्यान से Magnet Brains के बारे में। Magnet Brains आपको देता है 100% कंप्लीट एजुकेशन फ्री। हाँ जी भैया, पूरा फ्री एजुकेशन मिलता है, वॉच 100% फ्री है, कुछ भी चार्ज नहीं किया जाता। हाई क्वालिटी एजुकेशन आपको प्रोवाइड किया जाता है। टॉप कोर्सेज की अगर बात की जाए तो आपको मिलता है CBSE English medium, CBSE Hindi medium, साथ ही साथ आपको मिलता है स्टेट बोर्ड्स में यूपी बोर्ड, बिहार बोर्ड और एमपी बोर्ड के कोर्सेस। और ये courses all classes all subjects के लिए अवेलेबल होते हैं। आप जानने के लिए हमारी वेबसाइट Magnet brains dot com को भी विजिट कर सकते हैं। इसके अलावा आपको कोर्सेज मिलते हैं स्पोकन इंग्लिश, CUET, NTSE और ओलंपियाड के कोर्सेज भी आपको यहाँ पे अवेलेबल होते हैं। वेबसाइट को चेक करना ना भूलें। आपको अगर मेरे नोट्स चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी भी लिंक अवेलेबल है, जाके नोट्स को चेकआउट कर सकते हैं। आप हमसे जुड़ने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं YouTube, Facebook, Instagram, X and Telegram. इन माध्यम से आप हमसे जुड़ सकते हैं। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को देखने के लिए थैंक यू सो मच।